सेवन अध्याय एक, लोकतंत्र में समानता। सिविक्स। आज आने वाले मतदान के लिए फोटो पहचान पत्र बनाने का काम चल रहा है। यह काम पास के सरकारी विद्यालय में हो रहा है। एक लंबी कतार खड़ी है। सभी व्यक्ति अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। पंक्ति में शांता, सलमा, गुरमीत, पूनम, राजेश, हमीद आदि सभी खड़े हैं। तभी ज्योति आती है। पूनम जो गुरमीत के पीछे खड़ी है, ज्योति के यहाँ चौका बर्तन का काम करती है। पूनम, दीदी यहाँ आइए मेरी जगह पर। ज्योति, नहीं मैं कतार में लगूँगी। पूनम, दीदी आज मुझे काम पर आने में देर होगी। ज्योति बोलती है, मुझे पहले तू मुझसे पहले तू खड़ी है, तुम्हारा पहचान पत्र पहले बन जाएगा, फिर देरी क्यों होगी? पूनम बोलती है, मुझे आपके पहले शेफाली दीदी के यहाँ जाना है, वहाँ का काम अभी बाकी है। शांता, पहचान पत्र बन बन जाने से क्या फ़ायदा होगा? लाइन में खड़ा होना बेकार तो नहीं होगा? शांता, पूनम, नहीं, पहचान पत्र बन जाने के बाद ही हम अपना वोट डाल सकेंगे। हमीद, राशन कार्ड बनवाने के लिए भी इसकी ज़रूरत पड़ती है। वोट देने का अधिकार किसे है? कतार में खड़े होकर क्या कहीं पूनम को समानता का अनुभव हो रहा है? कैसे? वोट देने के अधिकार में क्या आपके काम, शिक्षा, पैसा या धर्म, जाति से कोई फर्क पड़ता है? चर्चा करें। फोटो पहचान पत्र की जरूरत और कहाँ कहाँ हो सकती है? एक दिन की बात। इतनी इतनी उम्र में अभी पढ़ने अभी पढ़ने की है, मैं भी पढ़ने जाऊँगी। घर के घर के पास वाले स्कूल में तुम्हारा नाम लिखवा देती हूँ, तुम भी पढ़ने जाना। नहीं, घर के पास वाला स्कूल अच्छा नहीं है। पैसे मिल जाने दो, खरीद दूँगी। माल मालकिन ने अभी पैसे नहीं दिए हैं। मुझे एक पोशाक चाहिए और एक बैग भी। पूनम की बेटी रमा। पूनम ज्योति के यहाँ कभी कभी अपनी पुत्री रमा को लेकर जाती है। रमा की आयु सात वर्ष की है तथा ज्योति की बेटी शालिनी की आयु पाँच वर्ष की है। शालिनी शहर के एक बड़े स्कूल में पढ़ती है। वह प्रतिदिन बस से स्कूल जाती है। कई बार रमा शालिनी के बस्ते को लेती तथा शालिनी को को बस पड़ाव तक पहुँचाने जाती है। कतार में खड़ा होकर खड़े होकर जहाँ पूनम को समानता का एहसास हो रहा था, वहीं रोज़मर्रा के जीवन में कुछ अलग सा महसूस होता है। सरकारी स्कूल बस्ती से दूर होने की वजह से रमा को एक छोटे प्राइवेट स्कूल में भेजना पूनम की मजबूरी है, परंतु उसके पास बच्चे को प्राइवेट स्कूल में भेजने के लिए पैसे नहीं हैं। लोकतंत्र के लिए एक बड़ी समस्या है कि कुछ मायने में जैसे वोट देने का अधिकार में तो समानता है, परंतु रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कई प्रकार की असमानताएँ हैं। देश का हर वयस्क चाहे तो आर्थिक स्थिति कुछ भी हो, एक वोट का हकदार है। दूसरी तरफ लोग लोगों की गरीबी और जीवन यापन के लिए रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा एवं स्वास्थ्य का अभाव है। हम इस बातों को समझें और असमानताओं को दूर करने के लिए क्या क्या किया जा सकता है, विचार करें। बाल संसद और समानता। तुम सभी ने अपने विद्यालय बाल संसद के गठन के भाग लिया होगा। इसके लिए चुनाव के पहले कक्षाओं को पाँच समूह में बांटा जाता है। प्रत्येक समूह में सभी कक्षाओं के छात्र छात्राएँ शामिल होते हैं। इस इसमें पाँच से पाँच ऐसे समूह तैयार कर लिए जाते हैं जिसमें सभी कक्षाओं के छात्र छात्राएँ एवं एक साथ शामिल होते हैं। पाँच समूहों में अपने अपने समूह में दो प्रतिनिधियों को चुनाव करते हैं। मानवीय गरिमा और असमानता। जब लोगों के साथ असमानता का व्यवहार होता है तो उसके सम्मान को ठेस पहुँचती है। तो यही बात आप नीचे दिए गए उदाहरणों में देख सकेंगे। गांधी जी की अफ्रीकी यात्रा। अपने अफ्रीकी प्रवास के दौरान एक बार गांधी जी रेलगाड़ी द्वारा डरबन से प्रिटोरिया जा रहे थे। गांधी जी के पास प्रथम श्रेणी का टिकट था। वे प्रथम श्रेणी में यात्रा कर रहे थे। दक्षिण अफ्रीका में उन दिनों रंग भेद चरम पर था। ट्रेन जब मारिट मारिट्सबर्ग पहुँची तो रेल के डिब्बे में जिसमें गांधी जी यात्रा कर रहे थे, कुछ रेल कर्मचारी आए। गांधी जी इन लोगों गांधी जी को इन लोगों ने तृतीय श्रेणी के डिब्बे में जाने को कहा। गांधी जी ने अपने पास प्रथम श्रेणी का टिकट उन्हें दिखाते हुए तृतीय श्रेणी के डिब्बे में जाने से इनकार कर दिया। एक अश्वेत का प्रथम श्रेणी में यात्रा करना रेल कर्म रेल कर्मियों को ना नागवार लगा। उसने पुलिस को बुलाकर गांधी जी के के सामान को बाहर फेंकवा दिया। यही नहीं, गांधी जी को ज़बरदस्ती ट्रेन से उतार दिया। अपने साथ हुए इस व्यवहार से गांधी जी को काफ़ी ठेस पहुँची। इसके बाद उन्होंने रंग भेद के विरुद्ध संघर्ष शुरू किया। एक आप बीती। मैं एक विवाह समारोह में शामिल होने के लिए निकट के एक संबंध एक संबंधी में यहाँ गया था। उसका परिवार आर्थिक रूप से काफ़ी संपन्न था। समारोह में उपस्थित प्राय सभी लोग समाज के धनी लोग थे। सभी लोग काफ़ी महंगे सूट बूट में थे तथा गाड़ियों से आ रहे थे। मैं एक साधारण परिवार से हूँ। मुझे न तो बैठने के लिए और न ही खाने के लिए पूछा गया। यहाँ तक कि रात भर मुझे मच्छर काटता रहा और मैं सारी रात जागता रहा। अपने संबंधी तथा अन्य लोगों के व्यवहार से मेरा मन काफ़ी व्यथित हो गया।
समानता एवं असमानता के व्यापक स्वरूप। असमानता केवल व्यक्ति भेदभाव की की बात नहीं है। एक ऐसी, ऐसा नहीं है कि कुछ कि कुछ ही लोग इस तरह के व्यवहार करते हैं। कई बार रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी इस तरह के व्यवहार सामान्य दिखता है, परंतु इसके पीछे एक गहरी असमानता का भाव छिपा रहता है। नीचे नीचे दिए गए उदाहरण हमारे समाज के लोगों को सोच को दर्शाते हैं और असमानता का व्यापक स्वरूप प्रस्तुत करते हैं। वैवाहिक विज्ञापन। व्यवस्था की जड़ें हमारे समाज में समाज की जाति व्यवस्था की जड़ें बहुत गहरी है। इसका अच्छा उदाहरण दिए गए वैवाहिक विज्ञापनों में स्पष्ट से देखा जा सकता है। यह शहरी क्षेत्र में रहने वाले उच्च शिक्षित लोगों द्वारा दिए गए विज्ञापन है। इन विज्ञापनों में प्रमुख रूप से जाति का उल्लेख होता है एवं विवाह की शर्तों में जाति की प्रमुखता होती है। ब्लर है इसलिए चलिए आगे। मध्यान्ह भोजन और विद्यालय। देश भर में मध्यान्ह भोजन प्रारंभिक करने के कई कारण हैं। कई बच्चे खाली पेट स्कूल आ, आते हैं और उनका मन इस वजह से पढ़ाई में नहीं लगता। बहुत जगह बच्चे स्कूल की आधी छुट्टी में भोजन करने आते हैं और बाद में वापस नहीं आते। कई माताओं को काम छोड़कर बच्चों के लिए भोजन की व्यवस्था हेतु वापस आना पड़ता है। ऐसा ऐसा देखा गया है कि मध्यान्ह भोजन के कारण कई विद्यालयों में न सिर्फ़ बच्चे की उपस्थिति बढ़ी बल्कि पढ़ाई के बीच में छोड़ छोड़ देना भी बहुत कम हुआ है। मध्यान्ह भोजन योजना में बच्चों के भोजन को वो मिलता ही है, उसके बीच की एक सामाजिक दूरियों को भी कम करने का प्रयास इसके माध्यम से किया जाता है। सभी बच्चे एक ही प्रकार के भोजन करते हैं, चाहे उनकी जाति कोई भी क्यों न हो। इसी प्रकार भोजन बनाने के लिए किसी भी जाति के लोग नियुक्त किए जा सकते हैं, चाहे वह दलित या महादलित ही क्यों न हो। कभी कहीं कहीं भोजन बनाने वाले की जाति को लेकर विवाद भी हुआ है। इसे विद्यालय शिक्षा समिति ने अपने स्तर पर सुलझा लेने का प्रयास किया। दलित एवं महादलित। दलित एक ऐसा शब्द है जिसे निचली जिसे निचली कही जाने वाली जाति के लोग स्वयं को संबोधित करने के लिए प्रयोग में लाते हैं, जिसका अर्थ है समाज में दबे एवं उपेक्षित लोग। इस शब्द का इस्तेमाल करने वाले दलित ये संकेत करते हैं कि उनके साथ आज भी भेदभाव किया जा रहा है। महादलित दलितों में सबसे पीछे रह गए समूह में बिहार में पहली दफ़ा महादलित कहा गया। गरीबी एवं बेरोजगारी। असमानता का सबसे भयानक और बड़ा स्वरूप गरीबी और बेरोजगारी में नज़र आता है। आपने पूनम की कहानी तो पढ़ी। बिहार में आधे परिवार ऐसे हैं जिन्हें रोज़ाना भरपेट भोजन आज भी नहीं मिल पाता। सबसे ज़्यादा गरीब लोग खेतिहर मजदूर हैं। इन्हें वर्ष भर काम भी नहीं मिलता। ये भूमिहीन है या उनके पास बहुत थोड़ी ज़मीन है जिससे उनका गुजारा नहीं हो पाता। ये दोनों तरह की असमानताओं का सामना करते हैं क्योंकि अधिकांश खेतिहर मजदूर दलित परिवार के हैं। एक तरफ बेरोजगारी और दूसरी तरफ सामाजिक भेदभाव। विश्व स्तर पर समानता के मुद्दे। महात्मा गांधी के गांधी के साथ दक्षिण अफ्रीका अश्वेत द्वारा किया गया दुर्व्यवहार एक विश्वव्यापी घटना बन गया। विश्व स्तर पर समानता के लिए संग के लिए संघर्ष का एक लंबा इतिहास रहा है। कई उदाहरणों में एक अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन सिविल राइट्स मूवमेंट के रूप में जाना जाता है। इस आंदोलन की जड़ में एक दिसंबर 1955 की वह घटना है जिसमें रोजा पार्क्स को एक अफ्रीकी अमेरिकी महिला थी ने एक गोरे व्यक्ति को बस में अपनी सीट नहीं दी क्योंकि वह दिन भर के काम के कारण थकी हुई थी। वह श्वेतों के लिए आरक्षित सीट पर बैठ गई। गोरा व्यक्ति रोजा पार्क्स द्वारा सीट नहीं दिए जाने को अपना अपमान समझा क्योंकि वहाँ यह नियम था कि अश्वेत अगर अलग सीटों पर बैठेंगे। इस पर बस ड्राइवर इस पर बस ड्राइवर बस को थाने ले गया, फिर भी महिला अपनी जगह डटी रही। अंततः उसे गिरफ्तार कर लिया गया। परिणाम स्वरूप अफ्रीकी अमेरिका अफ्रीकी अमेरिकनों के साथ असमानता के मुद्दे पर देशव्यापी आंदोलन छिड़ गया। इसके बाद सन उन्नीस सौ चौंसठ के नागरिक अधिकार अधिनियम द्वारा अमेरिका में अश्वेत अश्वेत के आधार पर भेदभाव पर रोक लगा दी गई। रोजा पार्क्स की घटना, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी की प्रतिमा। शिक्षा के क्षेत्र शिक्षा के क्षेत्र में भी इसका प्रभाव हुआ। अश्वेत बच्चों के लिए अलग खोले गए विद्यालय में ही उनका नामांकन होता था, बंद कर दिया गया। वे अब कहीं भी नामांकन कराने के लिए स्वतंत्र थे, किंतु वे आज भी अपनी असमर्थता एवं आर्थिक असमानता के कारण उन्हीं विद्यालय में नामांकन को विवश है जहां पहले उनका नामांकन होता है। यही कारण है कि आज भी वहाँ श्वेत और अश्वेत के बीच असमानताएं नजर आती हैं। चुनौतियाँ लोकतंत्र की। जहाँ लोकतंत्र होगा वहाँ समानता अनिवार्य रूप से होगी। अतः लोकतंत्र उम्मीद की जाती है कि सबको समान अवसर उपलब्ध होना चाहिए एवं सबके साथ बराबरी की व्यवहार होना चाहिए, किंतु बहुत बार ऐसा नहीं होता है और असमानता की स्थिति बनी रहती है। अपनी गरिमा बनाए रखने के साथ ही असमानता से जूझ जूझने के लिए लोग प्रयास करते हैं। वे अपनी बात सामने रखते हैं, प्रश्न पूछते हैं, गोष्ठियाँ करते हैं एवं जन आंदोलनों में भाग लेते हैं। इस पाठ्यपुस्तकों के अलग अलग अध्यायों में समानता की बात की जाएगी। इसके लिए किए गए संघर्षों के बारे में भी चर्चा की जाएगी।